कि इस ख्लास में हम लोग हैलो फॉर्म रिक्षन के बारे में पढ़ेंगे हैलो फॉर्म रिक्षन देखी क्या है अगर कहीं पर मिथाइल कुटोन है कि अगर वे तो बनाना पहले में परद बनादिया है आप इसको यहां से तोड़ो हैना और आर सी ओ माइनस प्लस आपका एक हैलो फॉर्म बन जाएगा ठीक है तो यह हमारी रिएक्शन जो होती है ना यह मिथाल किटोन की टेस्टिंग ले भी यूज कर सकते हैं क्योंगी जो हैलो फॉर्म होता है यहां पर एक्स जो हम लोग यूज करते हैं ओएच माइनस प्लस एक्स तू लेते हैं जो यह एक्स यूज करते हैं हम लोग यह एक्स होता है हमारा ब्रोमीन हो सकता है क्लोरीन हो सकता और आयोडीन हो सकता है ठीक है तो यह जो हमारा हैलो फॉर्म होता है यह प्रसिपिटेट होता है जो छी एक्स थ्री होता है यह हमारा प्रसिपिटेट होता है अगर छी एचा यह हमारा प्रेशिपिटेटर इसिंत असमें निया आपने एच बाइनस फ्लश कौन प्लश स کते हो मिफ्रोमीन ले ज ningún क्लोरीन ले सकते हैं आयोड ले इसल्यक्टन नहीं सकते हैं क्योंकि फ्लोरीन की प्रजस्त में यह एक्सन एक्सप्लोशी हो जाती है कि फ्लोरीन एवाइट करते हैं हम लोग क्या लेते हैं फ्लोरीन अलोट लेते हैं चाहिए बरुमीन प्लोरीन रही लेते हैं लिएक्सिं को कंट्रॉल करना मुश्टिल हो जाएगा अब इस पूटक्न बनता है कैसे है आप इसको यह से तोड़ दो एक पार्ट को एषिट बना दो लो ऑसी हो माइनस होगा को बना लिया अधियर चेकर लिया अधिसन हो कैसे ही है में बताता हूं ऊपकिल इसकी मैकनेजम देखते हैं हो कि यह वीडियोन एस्ट ही है ना तो से यह यह आपका बेस आएगा तो बेस आगे क्या करेगा आप बताओ बेस आगे इस डिक हटा दिया बेस ने वह एच माइनस लेगा है इस डिक हटा दिया तो देखिए क्या बन गया R C U C H 2 माइनस ठीक है ना H प्लस निकाल लिया अपने और X 2 से आपके पास क्या रहेगा बताओ आपके पास X 2 है X 2 क्या दे सकता है X प्लस और X माइनस ना तो यहां पे आगे अगले स्टिप में क्या हो जाएगा हो देगा अगर X2 रहेगा तो आपका क्या बन जाएगा RCU CH2 X Plus X- फिर आप base लेके आओगे तो आपका ये क्या होगा बताओ फिर acidic hydrogen हट जाएगा फिर X आजाएगा तो बार बार जब आप X2 और OH- लेके आओगे न X2 और OH- की वज़ा से अटना इंड या बताओ क्या बन जाएगा एडन इंड या बन जाएगा ना RCU CX3 ठीक है ना अब CX3 क्या है बहुत अच्छा लेविंग ग्रूप है CH3 क्या है बहुत अच्छा लेविंग ग्रूप है ठीक है ना तो OH- फिर आएगा अब फिर OH- लेगा होगे OH- पैसे अटेक करेगा और यहां से CX3 निकल जाएगा तो बताओ क्या बन जाएगा RCO OH हो जाएगा प्लस CX3 माइनस हो जाएगा अब यह इसरे टेक हाइट हो जोन यहां निकलेगा तो यह CH3 मनेगा तो यह प्रिसिटिट होगा CHBRी वी होता तो निकलोड पॉन ह dang u आप फ्लॉरीन ने लेंगे हम लोग तो है यह लो फॉर्म रिक्णि से लोग देते हैं है यह वान एक सन देनी के लिए आपके पाश रियो नी चाहिए यह तो बेसी कंडीशन है कि ऐसी होगा तो हमारी है लोफ रॉर्म रिक्सटित हो जाएता लेगा तेज ना और भी बहुत स है यहां से ब्रेक कर दोगे तो यहां से ब्रेक करके इसको क्या बना लो आर सीयो माइनिस वागी सबको है लो फॉर्म बना लो यहां एंप ग्लोर फॉर्म भी ले सकते हो अगर इंप रलें만 लो हैं कि यह धियोज्ट कह सो और वाहिट आपूल सकते हो कि इसवी ब्लाइटि यहलो प्रेसिपय़ेट आप बुल सकते हो फ्लोरीन नहीं ले सकते हैं, ठीक है, होता है क्या है, आप OH- ले क्या है, OH- यहाँ पर आएगा, तो क्या करेगा, इस्टिक हाइडोजन को निकाल लिया, तो क्या हो गया, RCO, CH2-, ठीक है न, फिर X2 कैसे टूटेगा, बताओ, X2 टूटेगा, X plus और X minus, X minus H plus, HX बनागे निकल जाएगा, X plus आया, यहाँ पर लग गया, RCO, CH2X हो गया, फिर आपका, आया, OH- यह निकाल दिया, क्या बन जाया गया होगा, CHX2, फिर आया होगा, OH- एक हो और निकाल दिया होगा, क्या बन गया होगा, CX3, देखो, मैंने यह बना दिया, अब यह आपका, लेविंग रूप होगया, यह अटेक करेगा, यह निकल जाएगा, देखो, इसने अटेक किया, और यह निकल गया, और CX3, यह वाला है, यह निकाल ला और वहाँ पर जागे लगया, ठीक है ना, यह हमारा होगया, ठीक है ना, तो बेसिक कंडिशन यह है, और देखो, कौन कौन से लोग हैलो फॉर्म रेक्शन देते हैं, पेपर में यही होने चाहिए, जो आपने देखे क्या, और CX3 जासा कुछ होना चाहिए, अलब मिथाइल की टोन, यह दो देख लिया अपने, सेकेंड, यह वाला लडी हाइड भी देदेगा ना, हैलो फॉर्म, क्यों देदेगा, देखो, ना, CX3, CO, गुरूप पैस के पास, ठीक है, यह एल्ड याइड देगा, थर्ड, कोई भी टू डिग्री अलकोहल जो ऐसा होगा, CX3, CH, OH, R-, टू डिग्री अलकोहल इस टैप का देदेगा, होगा क्या, यह ऑक्सिडाइज हो जाएगा, पहले, X2 इसको ऑक्सिडाइज कर देगा, ऑक्सिडाइज होके यह क्या बन जाएगा, बताओ, CH3, CO, R-S, S हो जाएगा, ऑक्सिडाइज होके, और फिर टेस दे सकता है, तो यह भी दे देगा, ठीक है, और कौन दे सकता है, बताओ, CH3, CH2, OH भी दे सकता है, है न, यह आपका, वन डिग्री अलकोहल है, यह वाला, वन डिग्री अलकोहल भी, टेस्ट दे सकता है, कैसे यह ऑक्सिडाइज हो जाएगा, जब यह वाला गुरूप आगा, ठीक है न, तो यह भी टेस्ट दे सकता है, और देखो कौन दे सकता है, यह भी दे सकता है, यह भी दे सकता है, हैलो फॉर्म, ठीक है, यह हैलो फॉर्म देता है, क्योंकि देखो, यह स्टेटिक हाइड रोजन है यहाँ पर ठीक है ना यह भी टेस्ट देदेगा ठीक है यह भी आपका हेलो फाम देदेगा ठीक है एस्टिक हाइड रोजन है अधिर गीटो एसेट भी देदेगा एलो फाम बीटा इसे देगा आप बताओ है कि रोगे बीटा रिट्व बताया पहले के बार कि हीट करने पर क्या निकल जाता सी ओडू निकल जाता तो यह देने लगे यह लोग फाम टेस्ट देंगे लग फाम के लिए कि किए ऊभो नहीं चाहिए उस्व क्या पोद्ग होना चाहिए या इन में से कुई कमपाउंड उना चाहिए जो यो फॉंप देंगे अच्छा अगर मानलो कोई पूछ रहे एक है यह लग जाएगा यह रडे सीयों मैनस और यह बन जाएक तुछा टाइञ तर यह तो समझी इसकी बात करें तो revisit the compare और फिर आप क्या निए करोगे का इसको ऐसे अटैक करोगे तो यह इधर से यह कर दोगे खोल दो किसा बन जा जाएगा देखना हूँ यहाँ पर आपने ओएच मैंने सर्टेक किया यह इदर से खुल लिया इस आपका क्या बन गया होता हूं सी एक्स थ्री ठीक है ना फिर क्या होगा जैसे यह दो इस्टेटिक हिड्रूजन नहीं आपके तो आप यहां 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 क्या लगा रहे थे यह एक्स लगा रहे हैं तो कि मैं पहले बीच के स्टिप बना देता हूं जैसा बन जाएगा आपका ठीक है दोनों एच अटा और वहाँ पर दोनों एक्स लग गया ठीक फिर क्या होगा आपका ओएच माइनस आएगा इस पर take करेगा हूं यह सरक खुल जाएगा ऐसा बन जाएगा बताओ यह आपका की एक्स टू हो जाएगा और इस पर जाएगा माइनस हो जाएगा ठीक है ना अब ही फिर क्या होगा एक एक एक्स अगे अहाँ लग जाएगा तो फिर क्या होगा की सी एक्सत्री धया ठीक है की एक्सत्री हो गया फिर बताओ अच्छा लीविंग रूप है यहाँ पर अटेक करेंग और यह सी एक्सक्रीख लीगग़ निकल लाइगा ठीक है न तो यह भी हैलो फॉर्म दे सकता है अच्छा देखू अगर आपने लिया यह भी हलो फॉर्म देगा ठीक है ना देगा न हम ठीक है एक है यह छेटेगा यहां एक्स लगेगा फिर फ फिर हमाइनस रागे हैं यहां टेक करेगा और यह निकल जाएगा यह भी हलो फॉर्म देगा यह देख nutzen यह बताँ यह भी हलो फॉर्म देगा ठीक है न ही ऋइच मैंस ऐटेग करें इधर से निकल जाएगा कि यह वह अब यह मैंने से प्लफ अब देगा यहां से निकल जाएगा ठीक है तो किया सीखा हम लोगों ने हम लोगों लोग ने सीखा कि अगर अपने पास OH- plus X2 है तो हमें हेलो फॉर्म का प्रिसिपिटेट मिलता है और हम लोग एक्स की जगह क्या क्या उच कर सकते हैं क्लोरीन ब्रॉमीन आयोडीन उसकते हैं फ्लोरीन क्यों नहीं यूच करते हैं क्योंकि बहुत ज्यादा रियक्टी होता है तो रियक्षन को कंट्रो करना मुश्किल हो जाता है है हेलो फॉर्म देने के लिए क्लिए बेसिक कंडिशन है आँ तो अधील की टोन होना चाहिए आपके पास या एक्सिटल्डी हाइड होना चाहिए आएना CT eso it to the alcohol ऐसा होना चाहिए ठीक है तूडीक्री एलकोहल एक्सिटाइज होके पर इसमें कर यहां पर भी हो जाएगा दोनों एक्स लग जाएगा इसमें बीटा गीटो एसीट करोगे करोगे यह पूरा पार्ट निकल जाएगा यह आपने मैकनीजम में देखा ही है कि बेस आएगा तो एक्स आएगा सी एक्स प्री बन जाएगा फिर वेच माइनस अटेक करेगा तो इधर से निकल जाएगा यह भी दे देगा तो यह हम लग ने पढ़ ली हैलो फॉर्म रियक्स अगे के लिए क्लासेस में हम और नेम डीग सेंपड़ें है